अखिल बारती कॉंग्रेस कमिटी की महा सचेव हम सब की नेता प्रेंका गांधी जी अभी जिनका भाषन आप सुन रहे थे आपके विदायक और लोकसवा के प्रत्याशी मुराइलार मीना साहब दीरज गूजर जी खटाना जी ममता भुपेश जी हमारी प्रमुक्त प्रमुक सवा में आप सब जो मौजूद है नौजवान साथियों माताओं बहनों बुजर्गों प्यारे बच्चों आप सब जानते हो 19 तारे को वोट पढ़ेंगे और जैसा मुराइली जी ने कहा ये दोसा लोकसवा छेत्र है पूरा परदेश और पूरा देश ये जानना चाहता है कि 2024 के लोकसवा चुनाव में दोसा की जनता बांदी कुई की जनता पूरा किसको वोट डालेगी है और मैं आज भाषन आपके बीच में दे रहा हूँ एक कॉंग्रिस के नेता होने के कारण नहीं दे रहा हूँ ये भाषन मैं यहाँ पर दे रहा हूँ एक अधिकार है मेरा मेरा हक है और आप सब लोगों से निवेदन कर रहा हूँ ये चुनाओ देश का चुनाओ है आज प्रियंका जी समय निकाल कर आपके बीच में आई है अपनी पार्टी के लिए मुरारी जी के लिए वोट मांगने के लिए इसलिए कि इस देश और परदेश में दस साल की सरकार का जो काम रहा उसको जन्ता ने देखा उसका आंकलन किया और अब मन बना चुके हैं कि बदलाव करना पड़ेगा आप और हम सभी जानते हैं जब पहली सरकार बनी पूर बहुमत की सरकार बनी वादा जन्ता से किया था परदेश के लोगों ने राजिस्तान की 25 की 25 सीटें भाजपा को जिता दी थी लेकिन आज 10 साल हो गए आज नौजमान पूछ रहा है हमारे रोजगार कहां चले गए महंगाई, बेरोजगारी आसमान छू रही है और भाजपा के नेताओं को भाशन देना है तो वो ही गिसे पिटे भाशन हिंदू के, मुसल्मान के, मंदिर के, मजजित के हिंदूस्तान, पाकिस्तान और समाचार समाप्त आप सब लोग जो आज यहां खड़े हो बैठे हो मैं आप लोगों से निवेदन कर रहा हूँ ये चुनाव रोचक बन गया रोचक क्यों बन गया? जैसा मुराईडी जी कह रहे थे बहुत सारे भाजपा के नेता यहां पर आ रहे है कौन-कौन से मुखमंत्री आए? उत्तरप्रदेश के मद्दप्रदेश के हर्याना के राजिस्थान के तो कही बार आली होगे मेरे ख़ल और योगी जी मोदी जी राजनाज सिंग जी फलाने जी धिंकाने जी मुराईडी जी कह रहे है बीटिंग पहले कर लो मैंने का नहीं अभी चुनाओं में एक दो दिन रहन दो और इतने सब नेता आ रहे हैं बीजेपी के मैंने कोई बड़ी बात नहीं है और प्रियंका जी का समय लिया था पंदर तारिक का तो मैं हर्जे के जो बात बोलता हूँ आज बोल रहा हूँ इतने नेता भाजपा के आ गए आज प्रियंका जी यहां भाषण देंगी बानिकुई में दोसा में तो सौ सुनार की एक लोहार की तो सब जितने भाषण दे गए सब बराबर हो जाएंगे और यहां हमारे जिले के बहुत नेता है जो भाजपा से जीत कर गए है वो गाउं गाउं डोल रहे है कोई चावल बाट रहा है कोई पानी पी रहा है कोई कसम खा रहा है तो मैं आप लोगों को कहना चाहता हूँ कि इस लोकसभा के परणाम से किसी का कोई मंत्रीपत जाने वाला नहीं है और मैं तो हाँ जोड़के बोलता हूँ कोई मंत्रीपत छोड़ना भी मत बहुत मुश्किल से मंत्रीपत बने है बने रहना चाहिए लेकिन यह चुलाओं बहुत महत्पूने साथियों और बीजेपी की सरकार बनी राजिस्थान में हम लोग काम्याब नहीं हो सके बहुत कम अंतर से कांग्रिस भाजपा कांथर डेड़ दो परसंट का था हम अच्छे विदाएक जीत कर आए सतर बातर विदाएक लेकिन अब पूरे देश में जहां जहां भाजपार कांग्रिस की टक्कर है मैं कई जिलों में गया हूं मैं जोदपोर, बाडमेर, जैपोर, अलवर, मादोपोर दोसा हर जगे लोग बदलाव चाहते हैं और दोसा के लोग यहां मैं प्रिंका जी को बता रहा था मेरा पहला चुनाव मैं लड़ा था 2004 में बीस साल पहले और आप लोगों ने सवालाख वोट का अंतर दे करना से जिताया था और उस बात का ऐसान आज में मेरे कंदों पर है और इन बीस सालों में मैं जमेर से भी सांसाद रहा अभी टॉंक से विधायक हूँ लेकिन दोसा के लोगों के उपर बांदीकुई के लोगों के उपर मेरा एक वेशिश अधिकार मानता हूँ आप लोगों ने मुश्किल समय में मेरा साथ दिया हमारे परिवार का साथ दिया पार्टी का साथ दिया और पालेट साब के समय से लेके आज तक जब तक परिसमन नहीं हुआ था यहां लगातार कांग्रेस पार्टी जीती रही मैं आज आप लोगों से निवेदन करने आया हूँ इस चुनाव में हमें वो ताकत वो एकता और वो समय याद करना है जब यहां कांग्रेस का तिरंगा जिन डाले राता था दुनिया की कोई ताकत यहां के चुनाव लड़ती थी बड़े बड़े आके लड़ गए चुनाव लेकिन कॉंग्रेस पार्टी चुनाव नहीं हारती थी यह लोग सभा का चुनाव मुरालयाल मीना जी हमारे उमीदवार है लेकिन यह चुनाव हम मिलकर सब लड़ रहे यह हमारा चुनाव है यहां का जो बटन दवेगा उसमें मेरी भी योगदान रहेगा मेरा भी उसमें आपको हिस्सेदारी दिखेगी इसलिए मेरा तो आपसे यही कहना है अभी चुनाव में दो-तिन दिन बचे है हो सकता है दो दिन में और भी को नेता आजाए बाशन देने के लिए लेकिन आज मैं विशेश रूप से प्रेंका जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ आज शायद संभव तब पहली बार वो बांदी कोई आई है एक बार जोड़दार तालियां से प्रेंका जी का स्वागत करें और यह वो तालिया नहीं तालिय बजाते रहो यह जीत की तालिय है मुराइलार मीना जी को संचंद में बेजना है दिल्ली में और मैं दोसा में कह रहा था आज सभीता जी नहीं है मैंने का सवीता जी आपके लिए बहुत शूब है, पहले वो चुनाव लड़ती हैं, कामयाब नहीं होती, फिर मुराडी चुनाव लड़ते हैं, चुनाव जीत जाते हैं, प्यांका जी सवीता जी चुनाव लड़ती हैं, बांधी कोई से नहीं जीत पाई, फिर मुराडी जी की हैं लेकिन आप मेरा एक बात ध्यान रखना अभी यहां बहुत सारे नेता गाउं गाउं डोलेंगे मैं अभी पूरे परदेश में घूम रहा हूं हर जगे कॉंगेस मजबू स्थिती में हैं लेकिन सब की नज़र टिकी हुई है इस दो सा लोग सबाथ छेथ से कॉंगेस को जिताना होगा जिताना होगा जिताना होगा और ताली बजा के नहीं जीतेंगे बटन दबाना पड़ेगा उस इंसावे हैं माना है भात है माई के गई सुसराल गई वोट डालने भूल गए तो पार नहीं पड़ेगी 19 तारीक को एक एक बू कर लो है और सुनो कर 19 तारिक को पतानी प्रियंका जी कहां पाचार कर रही होंगी मैं कहां प्रशारा कर रहा ह previous वह फिर बटन दबे वो T करकर सिंद्ध भोलती है मशीन Eeva की मशीन ट करके वह बटन इतनी जोर से दवाना मैं जहां मुझे टी की वास्पनाई पड़ जाए कि दौसा का बटन दब गया और मिराल जी को संचन में भेजना है हमारे हातों को ताकत देनी है मैं एक बार पुने प्रियंका जी का बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप समय निकाल का राज हम सवकों को संबोदित करने के लिए आई हैं और प्रियंका जी मैं इस तमाम जनता की तरफ से यहां बहुत सारे ऐसे साती हैं जिनको पहले मैं नौजवान देखता था दूबले पतले थे अब कुछों का पेट निकल गया कुछ के बाल धौले पड़ गए कि निके बच्चे बड़े हो गए लेकिन ये एक ऐसा परिवार है दुख और सुक में हम लोग हमेशा साथ खड़े रहे और अच्छे बुरे समय में एक दूसरे का हमने संबल मांदा एक दूसरों को मदद करी आज उसी रिष्टे उसी नाती की दुवाई देते हुए मैं आपसे मुरादिय के लिए वोट मांग रहा हू मुझे पूरा विश्वास है कि 36 कौम के लोग भूल जाओ ये जातिकत गंदन पत्रकार लोज रिखते रहते हैं इतने मीने इतने राजबूत इतने गूजर इतने ब्रामण इतने बहरवा हम सब 36 कौम के लोग एक मुठी में बंदो कर कॉंग्रेस पार्टी को जिता कर अदब से हम सब की नेता प्रेंका जी को मैं आममत्रित करता हूं वो आएं और आप सब रोग हम मुद्रित करें बहुत बहुत धन्यवाद जय हिन राम राम साथ सचिन पाइलट जी मुरारी लाल मीना जी मेरे साथी धीरज गुजर जी गजराज खटाना जी ममता भुपेश जी ओपी हूडला जी राम जी लाल ओध जी अमरिता धवन जी मंच पर विराजमान सभी नेता गंड सभी पदा दिकारी गंड मेरे प्यारे बहनों मेरी प्यारी बहनों मेरे प्यारे भाई आप सब का इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत राम राम साथ मेंदीपूर बाला जी महराज की देव नारायन भगवान जी की मीन भगवान जी की राम देव भगवान जी की ये पंडित नवल किशोर जी की धर धर्ती है, सचिन पाइलट जी के पिता जी की धर्ती है, जिन्होंने आज जीवन आपकी सेवा की, आज यहां पहली बार आने का मौका मिला है, चुनाव का समय है, खास तोर से चुनाव के समय मुझे हमेशा लगता है, कि जनता से सच-सच बात करनी चाहिए, सीधी-सीधी बात करनी चाहिए, भाषन, आप सब बता रहे थे कि कितने लोग आए हैं, कितने बड़े-बड़े नेता आए हैं, सब ने आपको अच्छा कासर भाषन दिया होगा, अपने सुना होगा, तो भाषन आपने बहुत सुन लिए है, मेरे से कुछ सीधी-सीधी बाते सुन लीजिए, और कुछ सच्चाईयां जो है आज देश की, वो आप ठीक से समझ लीजिए, इनको समझने से आप ही का फाइदा होगा, क्योंकि ये देश आपके जागरुकता के बल पे बना, जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम था, वो कैसे बना, कैसे हुआ, हमारे जो नेता थे, उन्होंने जनता को साथ कैसे लिया, क्योंकि जनता जागरुक बनी, जनता समझ पाई कि एक सामराज्य है, कि हमारे साथ ठीक बरताव नहीं हो रहा है, हमें बदलाव लाना है, जागरुक होने से ही एक आंदोलन बना, और सिर्फ महत्मा गांधी जी, जवाला नेहरू जी जैसे बड़ लन के हिस्से इसलिए बने, क्योंकि उनको ये समझ में आई बात, ये जागरुकता उनमें आई, कि हमारे साथ गलत हो रहा है, इसलिए जब मैं कहती हूँ, कि आप से मुझे सच्ची बात करनी है, मैं चाहती हूँ कि आप भी जागरुक बने, और ध्यान से मेरी बातों को देखिए, मोदी जी यहाँ आए, भाशन सुना अपने उनका, नहीं सुना, भाशन सुनना चाहिए सबका, तभी तो पता चलता है कि असली कौन है, नकली कौन है, है ना, मैं तो सुनती हूँ, मैंने सुना उनका भाशन, मैंने उनका भाशन सुना, और सच्चा ये है कि जुरू में उनकी इच्छा थी कि कुछ करेंगे लेकिन दस साल बाद इतने सारे जूटे वादों के बाद इतनी सारी बड़ी-बड़ी बाते करने के बाद फिर भी आज रोजगार नहीं है देश में आज महंगाई इतनी बढ़ रही है पूरा नहीं कर पाए इसलिए मुझे लगता है कि उनकी बातें अब हलकी पड़ रही हैं आपने सुना होगा एक वीडियो देखा होगा कि इनके कई सांसद और इनके कई पार्टी के सदस्य ये कहने लगे हैं अलग-अलग प्रदेशों में कि जब हमारी सरकार आएगी हम सम्विधान को बदलेंगे मंच पर मोदी जी सम्विधान की बाते करते हैं कल भीम जी राओ अद्वेदकर जी की का जन्द वस्था उनके बारे में खुब बाते की सम्विधान की बाते की लेकिन अपने लोगों से कहते हैं कि तुम जाओ जनता के बीद जाओ और बोलो कि हम सम्विधान को बदलेंगे तो सोचिए ये क्यों हो रहा है ये बातें जो इनके लोग इधर उधर से उभारते हैं आस्ते आस्ते जनता के मन में डालते हैं और बाद में जब सरकार आती हैं तो ये ऐसे निर्ड़े लेते हैं जो जनता के खिलाफ होते हैं इस सम्विधान के लिए महात्मा गांधी जी लड़े गया जैसे मैंने कहा आप के पूर्वज लड़े देश की जंता क्यूं लड़ी इस समविधान को बनाने के लिए आजाद होने के लिए एक सामराज्य से क्योंकि इस समविधान में आप सब का अधिकार समान होता है मतलब आप प्रधानमंत्री हो या आप किसान हो या आप गरीब हो या आपका कोई कारोबार हो सब का अधिकार समान होता है एक लोगतंत्र में और यही लोगतंत्र है जिसको खून और पसीने से हम सब के पूरवचों ने बनाया तो समविधान बदलने की बात कैसे उठती है समविधान बदलने की बात हो रहा है और इसलिए आपको जागरुक बनना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्पूर्ण है देखिए चुनाओं में जो भी नेता आपके सामने आता है उसे आपकी बात करनी चाहिए आपने देखा है कि कितनी बहकी सी बाते हो रही है कोई धर्म को जागर कर रहा है आपक मचली की मोदी जी तो हर बार राजस्थान आकर यही बात करते हैं कि मेरी बेहने बैठी हैं उनको बुरा लगे और वो उसी आधार पर वोट डालने तो आपका ध्यान भटकाने का काम तो धड़ा धर तेजी से हो रहा है और अफसोस की बात यह है भाई और बहनों की काफी आपका ध्यान भटक भी जाता है आपकी गलती नहीं है क्योंकि मेरे मीडिया के जो भाई बहन है यहां जो खड़े हैं यहां मेरे दोस्त वो भी यहीं दिखाते हैं जो चाहते हैं कि आप देखें वो भी मोदी जी की कहने पर दिखा रहे हैं आज जितनी भी बड़ी-बड़ी मीडिया की कमपनिया है सब बड़े-बड़े उद्योगपतियों के हैं और जो मोदी जी की नीतिया हैं वो आज इन बड़े बड़े उध्योग पतियों के लिए ही बन रही है आप देखते हैं कि देश तरक्की कर रहा है आपको आकड़े दिखाये जाते हैं कि देश बहुत आगे बढ़ रहा है यह तरक्की आप अपने जीवन में देख रहे हैं कि नहीं इस सवाल का जवाब दीजिए मुझे सुनाई नहीं दिया मुझे नहीं देख रहे हैं यहां जितने नौजवान बैठें आप बताईए हाथ उपर करके बताईए कि कितनों को नौकरी मिली है सरकार से मेरी बेहने आप जब बाजार जाती है कुछ खरीदने के लिए जब त्योहार होता है जैसे अब नवरात्री का त्योहार है आपको कुछ खरीदना पड़ता है आप चाहतें कि बच्चे अच्छे अच्छे कपड़े पहने त्योहार का दिन है घर में कुछ अच्छा सा पके, तो आपको मुश्किल होती है कि आसानी से सब खरीद सकती है, मुश्किल होती है न, पहले से जादा मुश्किल है कि कम, जादा, बहुत महँगाई बढ़ गई है, अब आप समझे इस बात को, अभी तक जब तक चुनाओ आया तब तक आप गैस सिलिंडर को कितने का खरीद रहे थी ग्यारा सो बारा सो रुपए चुनाओ आने लगा नेता क्या कहने लगे भाजपा के चार सो रुपए का आप सिलिंडर ले लीजिए तो जब 400 रुपय का सिलिंडर ये आपको चुनाओ के पहले दे सकते हैं तो पिछले तीन साल से क्यों खरीद वा रहे थे 1200 का समझ रही है आप बात कि ये अपने फाइदे के लिए कर रहे हैं ये चीज़ें आपके फाइदे के लिए नहीं कर रहे हैं आज महंगाई इतनी है मेरी बेहने सब जगे रो रही हैं जहां मैं जाती हूँ कि हम कैसे करें हम खुद कमा रही हैं हम खुद काम कर रही हैं खेती में लेकिन पूरा हो नहीं रहा है मेरे भाई रो रहे हैं किसानों का पूरा हो नहीं रहा है, कि जितना भी काम करें वो खेती में, कमाई पूरी हो नहीं रही है खेती से, क्यों नहीं हो रही है, क्योंकि खेती करने के लिए जितने समान आप इस्तमाल कर रहे हो, सब पे GST लगी हुई है, सब महंगा हो गया है, तो कमाई कैसे होगी, प बनते थे, अब नहीं बन पाते, क्योंकि खेती में जब कमाई ही नहीं है, तो रोजगार कैसे बनेंगे, है कि नहीं, आप सर हिला रहे हैं, ठीक बात कह रही हूं मैं, कमा नहीं पा रहे हो, जो पलायन करके जा रहा है, शहर में वो कमा नहीं पा रहा है, वो कहते हैं हमें कि हम कमा रहे हैं, हमारी बीवियां काम कर रहे हैं, बच्चे कमा रहे हैं, लेकिन पूरा ही नहीं हो रहा है, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ चुकी है, ये GST हर चीज पे लगी हुई है, और ये सब गरीबों के लिए है, बड़े बड़े उद्योगपती पूरी छोट दे रखी है, सोला हजार क्रोर रुपे की छोट का कर्ज माफ किया है, बड़े बड़े उद्योगपतियों का, और यहां किसान दस हजार रुपे के लिए आत्महत्या कर रहा है, अपनी बेटी की शादी करनी पड़ती है, कर्ज लेना पड़ता है, कर्ज लोट मुआफजा नहीं मिलता, कर्ज लेना पड़ता है, कर्ज माफ नहीं होता, यह परिष्थितियां है आपका संघर्ष, यह एक सामोहिक तपसیا है आपकी, यह आपका संघर्ष है, जिसने इस देश को बनाया है, और आज उस संघर्ष को कोई पहचान नहीं रहा है, सरकार में क कोई सुनवाई नहीं है, किसानों ने अंदोलन किया, इन्होंने काले कानून निकाले, किसानों ने अंदोलन किया, दिल्ली के बाहर जाके बैठे, महीनों के लिए किसान बैठे, सल्दी में बैठे, इनकी बिजली काटी, पानी काटा, लेकिन प्रधान मंत्री जी निकले नही अपने घर से बात करने के लिए सुनवाई नहीं हुई सुन तो लेते हैं अगर नहीं करना था उनका काम काले कानून वापस नहीं लेने था तो कम से कम सुन्वाई कर लेते इस देश में भहूत बढ़ी बात है बहुत पुरानी परंपरा है महापुर्षों की नेताओं की जो-जो जनता की सेवा करता है उसकी एक बहुत पुरानी परंपरा है सेवा की परंपरा है और उस सेवा की परंपरा के सबसे बड़ी चीज यह है कि सुनवाई होती थी चाहे कितना भी बड़ा नेता हो मैं खुद अपने पिता जी के साथ बहुत गूमी, प्रधान मंत्री थे उस समय, और जैसे ये आपका क्षेत्रय है मुरारिलाल जी, उसी तरह से उनका क्षेत्रय अमेठी था, वहां में उनके साथ बहुत गूमी, छोटी सी थी, पीचे बीचे जाती थी, एक दिन किसी महिला क हम भी ग़या हम खूब डाटा उन्होंने और मैंने तो कभी ऐसा देःखा नहीं था कि मेरे पिता जी को गईासा राट राया है, तो मैंने को क्या हो गया, कहते हैं कि मेरा मेली सड़क नहीं मनाई ये, छे महीने पहले आपो ऀया था, मैंने मौने प्रती, प्रती मेरी अगर आप ऐसा करोगे तो वोट नहीं तो पिताजी ने उनको समझाया अच्छी तरह इसे बिठा के समझाया और बोला कि ठीक है मैंने इसकी कारवाई शुरू किया है इसमें समय लगता है समय के बाद कुछ महीनों के बाद हो जाएगा तब वो सुनी फिर हज के चाय पिला ही सबको उनोंने लेकिन मेरा कहने का मतलब क्या है कि देश का प्रधानमंत्री था मेरे पिताजी देश के प्रधानमंत्री थे किसी की जुगी जोपडी में गए और उस म या इनके खिलाफ कारवाई करो ऐसे नहीं कहा बात सुनी सुनवाई हुई उस महिला की बात सुनी श्रधा से सुनी और बाहर आय तो मैंने पूछा बुरा नहीं लगा ऐसे डाटा उनोंने आपको बुरा क्या यह तो उनका कर्तविया है मेरा कर्तविया है कि मैं इनकी डाट सुनू लेकिन आज ये महाल नहीं है देश में बहनों और भाईयों आज एक बड़ा अजब सा महाल बन गया है आज आप खड़े होके आप अपने लिए अपना अधिकार मांगेंगे तो पूरी कारवाही हो जाएगी पुलिस पकड़ लेगी आपको डाट पड़ेगी आपको पीटा जाएगा आज ये महाल बन गया है देश में और ये महाल बनाया किसने है ये महाल मोदी जी की सरकार ने बनाया है ये मोदी जी की जो सत्ता है न जिसको ये पूझते हैं ये इतनी बढ़ गई है ये सत्ता कि आपका संघर्ष देख ही नहीं पा रहे हैं इनको कोई बत तो सत्ता देखने को मिली कि लोग कैसे जूट बोल देते हैं कि आप जीत रहे हैं असली सच्चाई है कि आप हार रहे हैं लोग बोलते हैं क्योंकि डरते हैं सत्ता से तो आप सोचिए मोदी जी की इतनी सत्ता हो गई है कि आजकल उनको कोई सच्चाई बताने वाला रहा नहीं सब डर रहे हैं उनसे और अजीब सा सिलसला हो रहा है कि जो डर नहीं रहा है विचारा मुझ खोलता है तो उसको डांट देते हैं या हटा देते हैं परेकर देते हैं तो सचाई समझ नहीं पा रहे हैं और जो संघर्ष है आपका जो रात दिन का आपका संघर्श है उससे कट चुके हैं वो अब समझ नहीं पा रहे हैं और यही मुझे उनकी बातों में उनके भासनों में दिखता है इधर उधर की बातें कर रहे हैं लेकिन ठोस आपकी बात नहीं कर रहे हैं इसानों के लिए क्या किया है दस सालों में, क्या किया है आपकी आमदनी को बढ़ाने के लिए, आपको कहा था आपकी आमदनी दुगनी करेंगे, क्या हुआ, हुई दुगनी आपकी आमदनी, आपको कहा था कि आपको 15 लाक रुपे आपके खाते में जाएंगे, 15 लाक नहीं पांच किलो का राशन का बोरा दे दिया, खुद चंदा बटर रहे हैं, पूरे देश भर से, जिस जिसको इन्होंने ठेका दिया है, उससे चंदा ले रहे हैं, आप देखें जो गुजरात में पुल गिरा, और अब ये जो चंदा की सूची आई है, कि भाजप्पा ने कितनी चंदा किस-किस से ली, उसमें इनका नाम है, जिन्होंने वो पुल बनाया है, जो गिर गया, इसमें उनका नाम है, जिन से वैक्सीन खरी दी गई, जो आप सब को हम सब को दो-दो वैक्सीन लगवाई, कि मोदी जी का चहरा था उस वैक्सीन पे, उनसे भी चंदा ली है, त तो इन्हों ने तो चंद्रा सबसे ली, और आपके लिए, पांच किलो का राशन, बस इसमें काम चलाओ, क्या यही आपका अधिकार एक लोग कंत्र में, क्या यही आपका अधिकार इस देश में, नहीं, इसलिए मैं कह रही हूं, जागरुक हो जाओ, आपके रोजगार बनान स्वाई अड़े थे. जितने बड़े-बड़े कारोबार थे, सरकार के सारे तमाम इनको पकड़ा दिये. क्यों? कौन हैं ये लोग? कि देश की पूरी संपत्ति इनको दे रहे हैं. ये आपकी संपत्ति है, मोदीजी की संपत्ति नहीं है, ये मेहनत से आपके पूरवजोंने बनाई है, ये आपकी संपत्ती है, और ये सब उनको सौप दी, कर्ज माफ होते हैं उनके, किसान मेहनत करता है, खून पसीना बहाता है, उसका कर्ज माफ नहीं होता, उसको कुछ नहीं मिलता, आपके बेटे, मेरे साथ अभी हलिकॉप्टर में, CRPF के एक अफसर थे, वो मुझे बता रहे थे, कि उनके इलाके में, 17 साल की उमर से, बच्चे दौड लगाना शुरू करते थे, मेहनत करना शुरू करते थे, कि हम सेना में भरती होंगे, सेना में भरती होंगे, भरती होने के बाद, सेना में नौकरी करने के बाद भी जब घर आएंगे हम अपने माता-पिता की देखबाल कर पाएंगे, उनके दिल में देषभक्ति की भावना है, दिल में ये भावना थी कि हम अपने देष के लिए, अपने जान देने के लिए तयार है, मैंने खुद अपनी आखों से भी देखा, उत्तर प्रदेश में धीरा चाहिए तुम थे उस समय मेरे साथ कि रात के तीन चार बजे जब अंधेरा चाया हुआ है सूरज हुगा नहीं है नौ जवान बच्चे जिनकी अभी उमर भी नहीं है भरती होने के लिए दौड लगा रहे हैं मैंने पूछा क्या कर रहे हो दौड लगा रहे हैं दीदी सेना में भरती होना है मोदी जी ने क्या किया उन उमीदों को उन आशाओं को क्या हुआ मोदी जी ने तोड डाला अगनी वीर जैसी स्कीम लाए अब मुंबई में हम यात्रा कर रहे थे एक लड़का आया वही कुछ 21 साल का होगा या हो सकता है उससे भी कम रो रहा था कह रहा था दीदी दो बार मेरा नाम सूची में आ गया है दो बार लेकिन मेरा हिम्मत नहीं हो रही है पांच सालों के लिए मैं क्या करूँगा जाके वापिस आके क्या होगा तो मैंने का माता पिता क्या कहते हैं पिताजी कह रहे हैं कि मत जाओ, कोई फायदा नहीं है, तो मैंने का, मैंने सुना कि बहुत सारों के साथ ये हो रहा है, तो उनने का, बिल्कुल दीदी, ये जो अगनी भी स्खीम है, इसकी वज़े से हम सेना में जाना ही नहीं चाहरे हैं, चाहे हमने कितना परिष्रम किया हो कितनी महनत की हो, हम जाना नहीं चाहरे हैं, रोज़गार पैदा करने के जितने माधियम थे, वो लगभग बंद हो गए हैं, ये छोटे कारोबार, छोटे बिजनस, छोटी दुकाने, जैसे छोटे छोटे व्यापारिक बनाते हैं, उससे रोज़गार मिलता है, मैंने खेती किसानी की बात की, खेती किसानी से रोज़गार मिलता था, छोटे कारोबार की कमर तोड़ दी, GST लाए, नोट बंदी लाए, अब बताईए, नोट बंदी में आपको खड़ा कर दिया, कतार में, ठीक है, अब तो आठ साल पुरानी बात है ये, तो भूल भी गए होंगे आ क्योंकि आपने देश भक्ती की भावना से वो काम किया, जब आपको कहा गया कि काला धन आ रहा है, तो आपने कहा चलो मैं भी अपने देश के लिए, जितने पैसे हैं मेरे पास मैं, ले जाता हूं बैंक में बदलने, मेरी बेहने बैठी हैं, मेरी एक बच्चों की अध्या सारे हियों में, जब नोट बंदी हुई, तो उन्होंने मुझे का कि सोचिए कि मुझे भी नहीं मालूम था कि उन्होंने छिपा कि थोड़े थोड़े पैसे कथे किये थे, तो जब नोट बंदी के समय सब को अपने पैसे निकालने पड़े तो मैंने पूछा मा ये क्या लोटाएं कि नहीं आपने लोटाएं आप से मांगे गए मोदी जी ने खुद कहा देश भक्ती के लिए काला धन आएगा फिर क्या हुआ आठ साल बाद काले धन की सूची निकल आई निकल आई कि किसने कितनी चंदा ली ये लोग कहते हैं कि कम से कम इनका जवाब देखिए कि कम से कम सूची तो है पहले पता नहीं चलता था कि राजनी तिक दल किस से चंदा ले रहे हैं अब सूची तो है लेकिन सूची में देखिए जड़ा पढ़ लीजिए जागरुक बन पढ़ लीजिए उस सूची को उसमें कितने नाम है आप जैसे मैंने कहा कोविड के वैक्सीन वालों के पुल के ठेकों वालों के जिनों ने सडके बनाई हैं उनको जिनको ठेका दिया उससे चंदा लिया आप को याद है वो कविता जो बच्पन में सुनाई जाती थी हमें चंदा मामा दूर के याद है रही चंदा मामा दूर के खूब खाए पूर के खुद सोनी के थाली में खाए और जनता को टूटी हुई प्याली में खिलाया यही हो रहा है आपके साथ आज और यहाँ चुनावी मंच है उस पे इस वज़े से मैं नहीं कह रही हूँ कि मैं चुनावी मंच पे खड़ी हूई हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप वोट दो मुझे सच मुझ दुख होता है सच मुझ दुख होता है कि देख के कि इस देश में आज क्या हो रहा है आपके पूरवजों की तरह मेरे पूरवजों ने भी जान दिया है इस देश के लिए मैंने भी शहादत देखी है अपने पिता की, अपनी दादी जी की आज जीवन उन्होंने आपके लिए काम किया, सेवा के भावना उनके दिल में थी यह जो हमारी पुरानी परंपरा है, हमारी हिंदु धर्म की परंपरा है हम किसको पूझते हैं, बताइए, हमने भगवान राम को पूझा, क्या भगवान राम के पास सत्ता थी, इसलिए हमने पूझा, आज तक हम उनको पूझते हैं क्यों, क्योंकि उनके पास सत्ता थी, उनके पास सत्ता नहीं थी, क्योंकि हम उनको इसलिए पूझते हैं, क्योंकि एक नैतिक आधार डाला उन्होंने, नैतिकता थी, जनता के प्रती श्रद्धा थी, सेवा थी, तपस्या थी, इसलिए पूजा हमने, इसलिए आज तक हम उनको पूजते हैं, हमारे जितने भी महापुर्ष रहे हैं, जितने भी बगवान रहे हैं, उन्होंने क्या किया, सत्ता को कभी नहीं पूजा ये हमारा धर्म कभी नहीं रहा है चाहे भगवान राम को देखिए चाहे माँ भारत को पढ़िए क्या पांडवों के पास सत्ता थी नहीं थी सत्ता हमेशा हमारी श्रद्धा इस देश में हमारे धर्म ने सिखाया उसके प्रती रही है जिसने सेवा गांडी जी को देखिए तो ये एक भावना होती है और हम इस भावना को अपने नेताओं में ढूंडते हैं और हो सकता है कि आपने शुरू में यही भावना देख कर या सोचके कि ये भावना है मोदी जी के दिल में भी उनको आपने आगे बढ़ाया लेकिन आज परिस्थ के बल पर तूट रही है सरकार की विधायकों को सौ सो क्रोड रुपे दिये जारे हैं सरकार को तूटने के लिए सरकार को जंता ने चुना तोड़ने के लिए आप पैसे दे रहे हैं आपकी नेतिकता कहां है सेवा की भावना कहां है जंता के प्रतीश रद्धा कहां है आप सबसे चंदा लेके काम करा रहे हैं जो चंदा नहीं दे रहा है उस पे एजंसी डाल रहे हैं चंदा देता है तो एजंसी का काम बंद क्या यही नातिकता ढूंड रहे हैं आप अपने नेताओं में क्या आप अंधे हो गए हैं कि चलिए करें दीजिये जो कर रहे हैं मोदी जी कर रहे हैं, सही कर रहे हैं, कुछ भी करें, गलत बात है, इससे नुकसान आपका हो रहा है, मोदी जी का नुकसान नहीं हो रहा है, भाजप्रा के बड़े-बड़े मंत्रियों का नुकसान नहीं हो रहा है, मैं तो इतना कहूंगी कि हम लोगों का भी नुकसान नहीं हो रहा है क्योंकि आपकी कृपा से आपने हम सब को इतना दिया है कि हमारे भविष्य तो सुरक्षित हैं आपने दिया है लेकिन आपका भविष्य सुरक्षित करने का काम कौन कर रहा है आज ये बताईए क्योंकि मुझे तो नहीं दिख रहा है ना रोजगार बन रहे हैं, महेंगाई बढ़ती चली जा रही है, ना किसानों की कोई मदद है, श्रम एक सबसे शोषित है, यहाँ पे आप खड़े हैं, पुलिस के अधिकारी खड़े हैं, पेंशन का क्या हुआ, आपको पेंशन क्यों नहीं मिल सकता, जहाँ जहाँ कॉंग् सेनिकों के प्रदी कोई श्रद्धा नहीं है, जो सीमा पे खड़े होकर हमारी रक्षा कर रहा है, जान देने के लिए तैयार है, उसको अगनीवीर पकड़ा दिया अपने, और अधानी जी को, देश के सारे हवाईयदे, देश के सारे बंदरगा, उनकी शादियां देखिया अपने, एक बड़े उद्योग पती की अभी बेटे की शादी हुई, आप सबने देखा, देखा ना, कहीं कुछ आ रहा है कि कितने बड़े गहने हैं, कहीं लाखों या करोडों के कपड़े हैं, तो कहीं कुछ, कहीं कुछ, किसान कैसे शादी कराता है अपनी बेटी का, मैं पढ़ता है न, तो ये परिस्थितियां है, ये संघर्ष है आपका, इस संघर्ष को आप नहीं पहचानोगे, तो सरकार कभी नहीं पहचाने भी, ये असलियत है आज, इस देश की, कि ये इस देश का गरीब और गरीब होते चले जा रहा है, और जो बड़े बड़े गिने उने ओद्योगपती हैं, जो इनके मित्र हैं, वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, उनको पूरी देश की संपत्ती दी जा रही है, तो जब आपकी पुरानी पुरंपरंपरा है, आपकी धार्मिक परंपरा है, सामाजिक परंपरा है, कि आप अपने नेताओं में सेवा भा क्यों है, आप क्यों कह रहे हैं कि यह सब ठीक है, खरीदने दीजिए इने सरकार, चंदा लेने दीजिए, घलत लोगों से, चाहे हमारे लिए रोजगार बनाए, ना बनाए, महंगाई बढ़ती जाए, सब कुछ होता जाए, हमें कोई बात नहीं, करने दीजिए, MSP मिले न आपके हाथों में है, सबसे बड़ी शक्ती लोगतंत्र ने महातमा गांधी के अंदोलन ने आपको दिया, आपके पूरवजों के अंदोलन ने आपको आजादी दी, आजादी इसलिए दी, क्योंकि आपके हाथ में वोट का अधिकार मिले, और आप आखे मूंद करके जाके पूलिंग में वोट दे देंगे अपना, किसका नुकसान होगा, आपका नुकसान होगा, मैं सिर्फ इतना कहने आई हूँ आपसे, जागरुप बन जाएए, इस वोट में आपके अगले पाँच सालों का भविश्य है, ये जो लड़के खड़े हुए हैं तुमारा भविश है, तुम अपना भविश्य बनाना चाहते हो, अपने लिए रोजगार चाहते हो, तो सही वोट डालो, पता करो, कि कौन सा राजनितिक दल क्या कह रहा है, सुनो ध्यान से उनकी बातें, कोई मास मचली की बात कर रहा है, करने दो उसे, उसे वोट मत दो अपना, कोई आपके धर्म की बात इसलिए कर रहा है, क्योंकि उसको वोट चाहिए, पहचानो उसको, जो कौंग्रेस पार्टी आज कह रही है, कि किसानों के लिए MSP का कानून बनेगा, आपका अधिकार बनेगा, आपको MSP मिलेगी, Congress party कह रही है कि अगनी वीर को खतम करेंगे हम कि 30 लाख सरकारी पद खाली हैं मोदी जी की सरकार में 10 साλों से खाली पड़े हो, तुम खाली पड़े हो और तुम्हेरा वहाँ पध खाली पड़ा है लेकिन उसको भरने की कोई का कोई प्रयास नहीं हुआ है तुम खाली पड़े हो, तुम बेरोजगार हो, हम कह रहे हैं उन पदों को भरेंगे और तुम्हे रोजगार देंगे हम कह रहे हैं कि सना तक पास बच्चों को हम अपरेंटिस्शिप देंगे जैसे रईजों के बच्चे जाते हैं ना पढ़ाई खतम करने के बाद इंटर्शिप करते हैं उनको पैसा भी मिलता है कमपनियों से उस तरह की अपरेंटिस्शिप हम आपके लिए लाएंगे एक लाक रुपया मिलेगा आपको जब तक आपकी नौकरी नहीं मिलेगी पाँच हजार क्रोड का हम फंड बनाना चाहते हैं कि नौजवान जब अपना कुछ छोटा सा कारोबार शुरू करना चाहता है उसको उस फंड से पैसे मिले ताकि वो कारोबार शुरू कर पाए क्योंकि हम चाहते हैं कि छोटी जो कारोबार है और मध्यम जो कारोबार है उनको हम मझबूत बनाएं ताकि रोजगार बने एक जौब कैलिंडर बनेगा पेपर लीक का बड़ा नुकसान होता है मैं जानती हूं कितनी महनत करते हैं आप जब मैं यूपी में काम कर रही थी मैंने बहुत देखा कुछ बच्चे तो 6-6 सालों के लिए इंतजार कर रहे थे पेपर लीक हुआ फिर से दिया नुकती का दिन पहले से तै हो जाए कोई अधिकारी या कोई उसके साथ आगे पीछे करने की कोशिश करे तो उस पे सक्त कारवाई हो और पेपर लीक के खिलाफ हम एक कानून बनाएंगे कि अगर किसी ने उस चीज़ को किया तो सक्त कारवाई होगी मेरी बहने यहां बैठी है सबसे जादा आप सहती है सबसे बड़ा बोज आपके कंदों पे है चाहे आप मेरी पुलिस की बहने आप मुस्कुरा रही है आप दिन रात काम करती है फिर भी घर जाती है तो बच्चों को समालती है पिर भी आप ही देखती हैं कि जब को खाना मिला, कि बच्चे ठीक है, पढ़ाई की, सबसे ज़्यादा बोज महिला उठाती है, चाहे वो खेती में काम करे, चाहे वो नौकरी करे, चाहे वो पुलिस में भरती हो, लेकिन बोज तो वही उठाती है पूरे समाज का, हम इस बात है कि हर परिवार में, जो सबसे बड़ी महिला है, उसको साल आना एक लाक रुपे मिले, ताकि उसकी थोड़ी बचत हो जाए, पचास प्रतिशत, जो सरकारी भरतियां है, उसमें से प्रचास प्रतिशत महिलाओं को मिलेंगी, मतलब महिलाओं के लिए मारक्षित करेंगे, चाहे जितने जो पहले के अरक्षन है, उसी के तहित, फिर, यहां पे चिरंजीवी योजना थी, अब आपने सरकार बदल दी, क्या हुआ, कौन बताएगा, लगभग बंध होने के कगार पे है, जो 25 लाक का मुफ्तिलाज मिलने लगा था आपको, वो अब 5 लाक तक आ गया ह तो हम चाह रहें कि पूरे देश में हम ऐसी स्कीम लाएं कि 25 लाक रुपे तक सब का मुफ्तिलाज हो, स्वास की सुविधाएं पूरी मिलें, मैंने किसानों की बात की, आपके रिन माफी की बात की, आपको मालूम होगा कि कहां कॉंग्रेस कॉंग्रेस की जहां सरकारे हैं, वहां पे किसानों के रिन माफ किये गए हैं, हम देश भर में किसानों के रिन को माफ करने के लिए एक आयोग बनाएंगे जो स्थाई आयोग होगा, ऐसा नहीं होगा कि एक समय रिन सब के माफ हो गए, लेकिन जिस जिस का रिन है वो उस आयोग में जाकर अपने रिन माफ ल आपके फसल के नुकसान के मुआवज़े के लिए तीस दिन के अंदर अंदर पूरा मुआवज़ा मिलने के लिए हम कानून बनाएंगे नई क्रिशी की आयात निर्यात की नीती बनाएंगे भूमी हीनों को हम जमीन का वितरन करेंगे उनके लिए और गाओं के किसानों को आसा करेंगे कि जितने भी क्रिशी में इस्तिमाल होने वाले समान हैं उनकी GST हटाई जाएगी वो GST से मुक्त हो जाएगी तो ये सब काम हम आपके लिए करना चाहते हैं अब आप कहेंगे कि मंच पे खड़े होके तो कुछ भी कह सकते हैं आपने तो सुना है मोधी जी से बहुत बड़ी-बड़ी बातें कि आपके सामने फिर कुछ करके नहीं दिखाया जब-जब चुनाओ आया तो फिर इधर-उध कि अधर की बातें मास, मचली, धरम, जाती की बातें शुरू तो ये प्रमान क्या है कि ये जो प्रियंका गांदी आपके सामने खड़ी होके बोल रही है या सचिन पाइलर जी बोल रहे है हम ये करके दिखाएंगे इसका प्रमान ये है आप देखिए कि कॉंग्रेस की सरका करनाटका में बनी हमने चुनाओ से पहले गैरंटी दी थी कि महिलाओं को 2000 रुपए हर महीने मिलेंगे वो आज मिल रहे है हमने 36 गड़ में कहा था OPS लागू होगा OPS लागू हुआ वहाँ पे जब हमारी सरकार थी हमने हमाचल में कहा कि OPS लागू होगा आज लागू है हम हमाचल में कहा कि 1500 रुपए हर महीने महिलाओं को मिलेंगे वो देना शुरू कर दिया है तो आपको जागरुक बनके देखना चाहिए कि जो कह रहे हैं इसमें सच्चाई है कि नहीं आपको पता चलेगा कि कॉंग्रेस की जहां-जहां सरकार है वहां हम काम करके दिखा रहे ह हम समझते हैं कि यह देश आस्था का देश है हमारी आस्था आप से जुड़ी है आप देश की जंता हो मैंने पहले ही कहा कि हमें आपने बहुत कुछ दिया तो जितनी भी सेवा हम करेंगे आपकी चाहिए जितनी भी पीडी आपकी सेवा में लगें वो कम होगा आपका रिन हम नहीं चुका पाएंगे आस्था का प्रमान हमारा धर्म क्या कहता है कि आस्था का प्रमान क्या है आस्था का प्रमान त्याग होता है होता है कि नहीं सत्ता को पकड़ के रखना नहीं होता है तो पहचान लीजिए कि क्या हो रहा है पहचान लीजिए कि देश में जो सरका चाहब चल रही है वो सिर्फ अपने लिए अपने बड़े बड़े अद्योगपति मित्रों के लिए सब्ता में रहने के लिए चल रही है खुला हो सब के सामने बोल देते हैं कि हम सरकार तोड डालेंगे आपने वोट दिया कोई बात नहीं हम इसको तोड देंगे सब जानते हैं कि कैसी तोड़ी जा रही है पैसों के बल पर तो आज जो आस्था मेरे दिल में आपके प्रती है इस देश के जनता के प्रती है उसको मन में रखते हुए मैं आपके सामने खड़ी हूँ और मैं फिर से आपको सिर्फ ये बात कहना चाहती हूँ कि ये देश आगे बढ़ा है क्योंकि आप जाग रुक रहे हैं आप आसपास के देशों को देखिए पाकिस्तान को देखिए आसपास के सब देश जो है स्री लंका को देखिए नेपाल को देखिए क्या भारत देश क के तरह आगे बढ़े, नहीं बढ़े, यहां हम इसलिए आगे बढ़ पाएं क्योंकि हमारे देश में लोग तंत्र है, हम इसलिए आगे पढ़ पाएं क्योंकि हमारे नेताओं ने जो राजनेतिक डल आये, जो सरकारें बनी, वो हमेशा जनता को आगे सबसे सर्वो पर ही रख कर जनता के लिए काम करने का उन्होंने काम किया और वो ये समझे कि जब तक जनता मजबूत नहीं होगी जब तक जनता ससक्त नहीं होगी तब तक ये देश आगे नहीं बढ़ेगा लेकिन आज उसका उल्टा हो रहा है आज आपको दबाने का काम हो रहा है तरें तरें की बातें आपको बहकाने के लिए कही जा रही है और नीचे उसका अधार ये है कि लोक तंत्र को खतम करना चाहते है और मैं आपसे कहना चाहते हूँ कि यह जो चुनाओ है ना यह दोसा का चुनाओ नहीं है यह सिर्फ कॉंग्रेस पार्टी और भाजप्पा के भी चुनाओ नहीं है यह अपने देश को बनाने वाला चुनाओ है यह देश का भविष्य तै करेगा ये जो सम्विधान को खतम करने की बात करते हैं इससे आपके अधिकार कमजोर होंगे आपके अधिकार खतम होंगे जो सब आप मांगते हैं अपने लिए वो आप मांग भी नहीं पाएंगे ये जो वोट है क्या पता ये वोट भी कतम नकर डाले तो जागरुक रहिए ये सम्विधान आपको बचाता है आपको अधिकार देता है आपके देश को हमारे देश को मजबूत बनाना बनाता है इसलिए इस सम्विधान को बचाने का चुनाओ है तो ये बात आप एक्तम गहराई से समझ दीजे और जब इस बात को आप गहराई से समझेंगे और आप समझेंगे कि इस सम्विधान का आपके जीवन में क्या इस सम्विधान से आपके जीवन में क्या मिला है और आपके जीवन में इसकी क्या भूमिका है तब आप समझेंगे